साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो आधे अक्षर वाले शब्द पढ़ना और लिखना सीखें। आधे अक्षर वाले शब्द पढ़ना और लिखना सीखें कि आज की इस वीडियो में हम लोग या के साथ आधा वा वाले शब्दों को पढ़ना और लिखना सीखेंगे। या के साथ आधा वा वाले शब्दों में अक्सर उच्चारण में हमको भ्रम हो जाता है कि हम मात्राओं का उच्चारण कर रहे हैं। कहीं कहीं आ की मात्रा का भ्रम होता है, कहीं ए की, कहीं ऐ की मात्रा का भ्रम हो जाता है। और हमारे जो नए साथी हैं, इमला लिखते समय उनसे अक्सर गलतियां हो जाती हैं और व्या की जगह अक्सर वो ए की मात्रा लिख देते हैं या व्या की जगह आ लिख देते हैं। इस तरह की गलतियां आप लोगों से ना हो, इसलिए विशेष रूप से आज की ये वीडियो है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, एक एक शब्द को ध्यान से समझ लीजिए, हमारे साथ पढ़ना सीख लीजिए और लिखना भी सीख लीजिए, ठीक है, ताकि आगे कभी आप इस तरह के शब्द लिखें तो आपसे गलतियां ना होने पाएँ, ठीक है। तो आइए पहले हम लोग इन शब्दों को पढ़ें, बाद में अपनी कॉपी पर लिखना सीखेंगे। तो आइए पहले पढ़ लेते हैं। पढ़ेंगे व्यवसाय व्यवसाय, व्यवधान व्यवधान, व्यवसायिक व्यवसायिक, व्यवसाय व्यवसाय दो बार हो गया है, कोई बात नहीं, हम सीख ही रहे हैं तो दो बार ही सही, तीन बार सही। व्यवसाय के बाद में अगला शब्द है व्यवस्था व्यवस्था, व्यवस्थापक व्यवस्थापक, व्यवस्थित व्यवस्थित, व्यवहार व्यवहार, व्यवहारिक व्यवहारिक, व्याकरण व्याकरण, व्याकुल व्याकुल, व्याकृति व्याकृति, व्याख्या व्याख्या, व्याख्यान व्याख्यान, व्याख्याता व्याख्याता, व्यग्र व्यग्र, व्याघ्र व्याघ्र, व्याध व्याध, व्यापक व्यापक, व्यापकता व्यापकता, व्यापी व्यापी, व्यापार व्यापार, व्यापारिक व्यापारिक, व्यापारी व्यापारी, व्याप्त व्याप्त, व्यायाम व्यायाम, व्यायामशाला व्यायामशाला, व्यास व्यास, व्यासासन व्यासासन। और यहाँ पर ध्यान देना है, व्यासासन में दोनों बार दंत सा ही लिखा जाएगा, ठीक है। ये शासन अनुशासन वाला शासन नहीं है, ये आसन वाला सा है, आसन वाला, ठीक है, क्योंकि आसन में दंत सा ही लिखा जाता है। तो यहाँ पे ये दो शब्दों से बना है, व्यास और आसन, ठीक है, व्यासासन। व्यास में भी दंत सा होता है और आसन में भी दंत सा होता है, इसलिए दोनों जगह दंत सा ही लिखा जाएगा, सरौता वाला सा ही लिखा जाएगा, ठीक है। तो पढ़ेंगे व्यासासन, व्योम व्योम, व्योमकेश व्योमकेश, व्यक्त व्यक्त, व्यक्ति व्यक्ति, व्यक्तिगत व्यक्तिगत, व्यक्तित्व व्यक्तित्व, व्यसन व्यसन, व्यस्त व्यस्त, व्यस्तता व्यस्तता। एक बार फिर सुनेंगे, व्यस्तता व्यस्तता, व्यंग व्यंग, व्यंग्य व्यंग्य, व्यंग्यकार व्यंग्यकार, व्यंग्यचित्र व्यंग्यचित्र, व्यंजन व्यंजन, काव्य काव्य, काव्यशास्त्र काव्यशास्त्र, काव्यांजलि काव्यांजलि, तालव्य तालव्य, गंतव्य गंतव्य, द्रव्य द्रव्य, द्रव्यमान द्रव्यमान, चक्रव्यूह चक्रव्यूह, दातव्य दातव्य, दिव्य दिव्य, दिव्यास्त्र दिव्यास्त्र, दिव्यलोक दिव्यलोक। देशव्यापी ये अक्षर ज़्यादा लिख गया इसमें, देशव्यापी देशव्यापी, अपव्यय अपव्यय। आइए अब हम लोग इन शब्दों को अपनी कॉपी पर लिखना सीखें, आप भी हमारे साथ साथ लिखिए। व्यवसाय लिखेंगे, आधा वा और या और वा, व्यव, सा में बड़िया की मात्रा और या, व्यवसाय, ठीक है। व्यवसाय के बाद में अगला शब्द है व्यवधान, आधा वा और या और वा, व्यव, धा में बड़िया की मात्रा और न, व्यवधान। के बाद में अगला शब्द है व्यवसायिक, आधा वा और या और वा, सा में बड़े आ की मात्रा और या में छोटी ई की मात्रा, और यहाँ पर ई का भ्रम होता है लेकिन यहाँ पर ई नहीं लिखनी है, या में छोटी ई की मात्रा ही लिखनी है, ठीक है। व्यवसायिक के बाद में व्यवसाय, आधा वा और या और वा, व्यव, सा में बड़िया की मात्रा और या, व्यवसाय। ठीक है, व्यवसाय के बाद में व्यवस्था, आधा वा और या और वा, व्यव, आधा सा, था में बड़िया की मात्रा था, व्यवस्था। के बाद में है व्यवस्थापक, आधा वा और या और वा, आधा सा, था में बड़िया की मात्रा व्यवस्था, प और का पक, व्यवस्थापक माने व्यवस्था करने वाला। ठीक है, और अगला शब्द है व्यवस्थित। व्यवस्थित लिखेंगे, आधा वा और या और फिर वा, और छोटी की मात्रा के लिए रेखा खींचेंगे, आधा सा, था में छोटी की मात्रा और त। व्यवस्थित के बाद में अगला शब्द है व्यवहार, आधा वा और या और वा, व्यव, हा में बड़िया की मात्रा और रा, व्यवहार के बाद में व्यवहारिक, आधा वा और या और वा, हा में बड़िया की मात्रा, रा में छोटी की मात्रा और क, व्यवहारिक के बाद में है व्याकरण, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा व्या, का, रा और अणा, व्याकरण के बाद में व्याकुल, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा व्या, का में छोटे उ की मात्रा और ला, व्याकुल के बाद में है व्याकृति, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, का में री की मात्रा और ता में छोटी की मात्रा, व्याकृति के बाद में अगला शब्द है व्याख्या। व्याख्या लिखेंगे, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, आधा खा और या में बड़िया की मात्रा, व्याख्या के बाद में है व्याख्यान, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, आधा खा, या में बड़िया की मात्रा और ना, व्याख्यान के बाद में है व्याख्याता, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, आधा खा, या में बड़िया की मात्रा, ता में भी बड़िया की मात्रा, व्याख्याता के बाद में व्यग्र, आधा वा और या गा में पदेंद्रा, व्यग्र के बाद में व्याघ्र, व्याघ्र पढ़ेंगे आ, लिखेंगे आधा वा, या में बड़िया की मात्रा और घा में पदेंद्रा, व्याघ्र के बाद में है व्याध, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा और धा, व्याध के बाद में है व्यापक, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, पा और का पक, व्यापक के बाद में है व्यापकता, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा और प का ता में बड़िया की मात्रा, व्यापकता के बाद में है व्यापी, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, पा में बड़ी की मात्रा, व्यापी के बाद में है व्यापार, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, पा में बड़िया की मात्रा और रा, व्यापार के बाद में है व्यापारिक, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, पा में बड़िया की मात्रा, रा में छोटी की मात्रा और का, व्यापारिक के बाद में व्यापारी, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, पा में बड़िया की मात्रा, रा में बड़ी की मात्रा, व्यापारी के व्यापारी के बाद में अगला शब्द है व्याप्त, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, आधा पा और ता, व्याप्त के बाद में अगला शब्द है व्यायाम, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, फिर या में बड़िया की मात्रा और मा, व्यायाम के बाद में है व्यायामशाला। व्यायामशाला लिखेंगे आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, फिर या में बड़िया की मात्रा और मा, व्यायाम, शा में बड़िया की मात्रा और ला में भी बड़िया की मात्रा, शब्द बन गया हमारा व्यायामशाला के बाद में अगला शब्द है व्यास, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा और सा, व्यास के बाद में अगला शब्द है व्यासासन, आधा वा, या में बड़िया की मात्रा, सा में बड़िया की मात्रा, सा और सा और न सन, व्यासासन के बाद में अगला शब्द है व्योम, आधा वा, या में उ की मात्रा और म, व्योम के बाद में है व्योमकेश, आधा वा, या में ओ की मात्रा और म, व्योम, का में ए की मात्रा और श, व्योमकेश के बाद में अगला शब्द है व्यक्त, आधा वा, या आधा का और ता, व्यक्त के बाद में अगला शब्द है व्यक्ति, आधा वा या और आधा का ता में छोटी की मात्रा व्यक्ति के बाद में अगला शब्द है व्यक्तिगत, आधा वा और या आधा का और ता में छोटी की मात्रा व्यक्ति, गा और ता गत, व्यक्तिगत के बाद में व्यक्तित्व, आधा वा और या आधा का ता में छोटी की मात्रा आधा ता और वा, व्यक्तित्व के बाद में अगला शब्द है व्यसन, आधा वा और या सा और न सन, व्यसन के बाद में व्यस्त, आधा वा और या आधा सा और ता, व्यस्त। व्यस्त के बाद में है व्यस्तता, आधा वा और या आधा सा और ता, व्यस्त, ता में बढ़िया की मात्रा ता, व्यस्तता के बाद में है व्यंग, आधा वा या में अनुसार बिंदु और गा, व्यंग के बाद में व्यंग्य, आधा वा या में अनुसार बिंदु आधा गा और या, व्यंग्य। व्यंग के बाद में है व्यंग्यकार, आधा वा या में अनुसार बिंदु आधा गा और या व्यंग्य, का में बढ़िया की मात्रा और रा, व्यंग्यकार के बाद में व्यंग्य चित्र, आधा वा या में अनुसार बिंदु आधा आधा गा और या व्यंग्य, चा में छोटी की मात्रा और त्रा, व्यंग्य चित्र। आप लिखते रहिए हमारे साथ साथ। और अगला शब्द है व्यंजन, आधा वा या में अनुसार बिंदु व्यंज और न जन, व्यंजन के बाद में काव्य, का में बढ़िया की मात्रा आधा वा और या, काव्य के बाद में काव्यशास्त्र, का में बढ़िया की मात्रा आधा वा और या काव्य, शा में बढ़िया की मात्रा आधा सा और त्र, काव्यशास्त्र। काव्यशास्त्र के बाद में काव्यांजलि, का में बढ़िया की मात्रा आधा वा या में बढ़िया की मात्रा अनुसार बिंदु जा और ला में छोटी की मात्रा, काव्यांजलि के बाद में तालव्य, ता में बढ़िया की मात्रा ला आधा वा और या, तालव्य के बाद में गंतव्य, गा में अनुस्वार बिंदु, ता आधा वा और या। गंतव्य के बाद में द्रव्य, दा में पदेंद्र आधा वा और या द्रव्य के बाद में है द्रव्यमान, दा में पदेंद्र आधा वा और या। द्रव्य मा में बढ़िया की मात्रा और ना। द्रव्यमान के बाद में चक्रव्यूह, चा का में पदेंद्र आधा वा और या में बड़े उ की मात्रा और हा। चक्रव्यूह के बाद में है दातव्य, दातव्य लिखेंगे, दा में बढ़िया की मात्रा और ता आधा वा और या। दातव्य के बाद में है दिव्य, दा में छोटी की मात्रा आधा वा और या दिव्य के बाद में दिव्य शास्त्र, दिव्य शास्त्र, दिव्यास्त्र माफ करना, दिव्यास्त्र, दा में छोटी की मात्रा आधा वा, या में बढ़िया की मात्रा आधा सा और त्र, दिव्यास्त्र के बाद में है दिव्यलोक, दा में छोटी की मात्रा आधा वा और या दिव्य, ला में ओ की मात्रा और का, दिव्यलोक के बाद में अगला शब्द देशव्यापी, दा में ए की मात्रा और शा देश आधा वा, या में बढ़िया की मात्रा व्या, पा में बड़ी की मात्रा, शब्द बन गया हमारा देशव्यापी। के बाद में अपव्यय, छोटा आ और पा अप, आधा वा और या और या, अपव्यय। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हम लोगों ने आधे अक्षर वाले शब्दों को लिखना और पढ़ना सीखा और विशेष रूप से आज हमने आधा वाक और या वाले शब्दों को लिखना और पढ़ना सीखा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमने अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत सरल और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से हिंदी लिखना पढ़ना सिखाया है। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।